इस प्रॉब्लम को हम देखते हैं कि इस प्रॉब्लम में क्या कहा गया है। इसमें आपको दो इक्वेशन दी गई है, x plus y equal to seven और two x minus three y equal to eleven. ये इक्वेशन को आपको substitution Method से सॉल्व करना है। तो कैसे substitution Method से सॉल्व करते हैं, आइए हम समझते हैं। देखिए, substitution Method में क्या होता है कि आपको स्टार्टिंग से ही किसी भी एक वेरिएबल में उसके टर्म में उसकी वैल्यू रखना पड़ती है। आइए हम इसको समझते हैं कैसे होता है ये। तो सबसे सपोज करो हम इसको इक्वेशन वन बोल देते हैं, इक्वेशन हम इसको सेकंड बोल देते हैं। अब जो equation from equation one, from equation one हम इसको ऐसा लिख सकते हैं, इक्वेशन वन को सेवन माइनस वाई, क्योंकि जब ये प्लस वाई इस तरफ जाएगा तो ये माइनस हो जाएगा, तो हम इसका इक्वेशन नंबर दे देते हैं थ्री। अब इस इक्वेशन थ्री को क्या करते हैं, हम इक्वेशन टू में रख लेते हैं। तो जैसे रखी है, रखते हैं तो two seven minus y minus three y equal to eleven, ठीक है। तो एक्चुअली में हमने क्या किया है, हमने x की जगह पर ये लिख दिया, तो उससे क्या होगा कि हर चीज़ y के टर्म में आ जाएगी। तो उससे क्या होगा कि हम y की पहले वैल्यू निकाल लेंगे, फिर इस y की वैल्यू को किसी भी एक इक्वेशन में रख के हम x की वैल्यू निकाल लेंगे। ये हम चाहते हैं, इसलिए हमने यहाँ पे हमने लिखा x equal to seven minus y और ये जो x की वैल्यू है हमने इस वेरिएबल में रख ली, तो क्या होगा, हर चीज़ फिर y के टर्म में आ जाएगी, जैसे कि यहाँ पे हम देख रहे हैं। तो हम इसको सॉल्व करते हैं, फोर्टीन, ठीक है, two y minus three y equal to eleven, यानी कि हम कह सकते हैं कि जब फोर्टीन इस तरफ चला जाएगा और इन दोनों का एडिशन हो जाएगा माइनस माइनस का, तो ये वैल्यू बन जाएगी minus five y equal to eleven minus fourteen मतलब माइनस थ्री, ठीक है, क्योंकि ये फोर्टीन इस तरफ गया तो इलेवन माइनस फोर्टीन, फोर्टीन का साइन बड़ा था माइनस का, तो हमने ये माइनस थ्री कर दिया, तो ये हो गया। यानी कि अगर हम y की वैल्यू पता करें तो y की वैल्यू हुई minus three upon minus five, तो माइनस से माइनस ये कट गया, तो y की वैल्यू जो है वो जाएगी थ्री अपॉन फाइव। इसको हम बोल देते हैं इक्वेशन नंबर फोर। अब ये जो y की वैल्यू निकाली है हमने, अब इसको निकालने के बाद हमें क्या करना है, x की वैल्यू निकालना है। तो y की वैल्यू निकालने के बाद हम क्या कर सकते हैं, इसकी वैल्यू इन दोनों में से किसी भी एक इक्वेशन में y की जगह रख देंगे तो हम उसकी x की वैल्यू निकाल लेंगे। तो देखिए, अगर हम किसको इजी हमको लग रहा है कि हम इसी में रख देते हैं फर्स्ट वाले में, तो हम क्या करेंगे, y की वैल्यू, वैल्यू इक्वेशन फर्स्ट में रखने पर, इक्वेशन फर्स्ट में रखने पर, रखने पर अब इसकी जगह हम क्या रखते हैं, अब हमारी इक्वेशन क्या है, x minus y, y की जगह हम लिख देते हैं थ्री अपॉन फाइव, तो हमने लिखा x plus y की जगह लिखते हैं थ्री अपॉन फाइव, तो यहाँ लिखा थ्री अपॉन फाइव और यहाँ पर क्या है सेवन है, तो ये सेवन हो गया। अब इसको हम इस तरफ ले जाएंगे तो ये माइनस में हो जाएगा, तो seven minus three upon five. अब इसका हम एलसीएम ले लेंगे तो एलसीएम हो गया फाइव, ये फाइव टाइम जाएगा तो ये हो जाएगा थर्टी फाइव, ये एक ही टाइम जाएगा तो जाएगा थ्री, तो ये आंसर हो जाएगा थर्टी टू अपॉन फाइव। ठीक है, तो हम ये कह सकते हैं, इसको हम इक्वेशन नंबर अगर हम चाहें तो इक्वेशन नंबर हम इसको फोर तक यहाँ हो गया, इक्वेशन नंबर हम इसको फाइव बोल देते हैं। यानी हमारा आंसर ये हुआ कि x की जो वैल्यू है वो हुई थर्टी टू अपॉन फाइव और जो y की वैल्यू है, और जो y की वैल्यू है वो हम पहले ही निकाल चुके थे थ्री अपॉन फाइव। उम्मीद करता हूँ कि ये आपको सब अच्छे समझ में आ गया होगा।